नमस्कार, मैं हूँ चंद्रभान सिंह भदौरिया और आप देख रहे हैं jhabua Live। झाबुआ संकट में है, झाबुआ परेशान है, झाबुआ हाई रिस्क में आ गया है, ऐसा मैं कह रहा हूँ, प्रशासन नहीं। मेरे अपने तर्क हैं, प्रशासन के अपने तर्क हो सकते हैं, तभी झाबुआ में कर्फ्यू नहीं है, सिर्फ एक इलाके को सील किया गया है। अब पूरा झाबुआ सुरक्षित है या नहीं, ये एक शख्स की रिपोर्ट पर टिका हुआ है। वो शख्स कौन है? वो शख्स है एक डॉक्टर का सहायक, जिसने जो कोरोना पीड़ित जो साहब थे, मैं उनको वॉरियर कहूँगा क्योंकि मुझे पता चला है कि उन्होंने, अ, वैक्सीन लेने गए थे वो, और वहाँ से लाते समय वो पॉजिटिव हो गए। तो एक तरह से वो कोरोना वॉरियर हैं मेरी नज़र में, उनको हम रिस्पेक्ट करते हैं, सैल्यूट करते हैं। तो जब ये व-, जो कोरोना वॉरियर हैं, जो शिकार हो गए हैं, जब वो अपने घर पर 3 दिन उन्होंने इलाज कराया, जब शुरुआत में लगा कि उनको मामूली बुखार, सर्दी, खांसी होगी, तो उन्होंने जिस शख्स से इलाज कराया वो शख्स एक डॉक्टर का असिस्टेंट है, और उस शख्स ने ड्रिप भी चढ़ाई है, देखा भी है, चेक भी किया है, और उसके बाद उसने वापस आकर वो न सिर्फ अपने घर गया, दोस्तों से भी मिलता रहा, और बल्कि डॉक्टर के क्लिनिक पर भी उसने मरीजों के साथ संवाद किया, बातचीत की, उनको चेक किया। इस पीरियड को अगर हम जोड़ें कि जब पहली बार वो इस विक्टिम को जो पीड़ित हुए हैं उनको देखा होगा, उनको ड्रिप चढ़ाई होगी, उसके बाद कल तक जब तक कि उस संबंधित को आइसोलेट नहीं किया गया है, तब तक मेरी जानकारी में कम से कम 300 लोगों के संपर्क में वो शख्स आया है, जिनमें से 200 लोग, जी हाँ करीब 200 लोग झाबुआ शहर और उसके आसपास के हैं। 100 लोग हो सकता है थोड़े ग्रामीण इलाके के होंगे। तो अब कल आइसोलेट किया गया है उस शख्स को और उसकी सैंपल रिपोर्ट भी तत्काल मांगी गई है। कल सैंपल चले गए। इस समय आज 12 मई को जब मैं आपसे 12 बजे बात कर रहा हूँ, तब वो रिकॉर्ड में वो उसकी जांच रिपोर्ट नहीं आई है। लेकिन अब पूरा दारोमदार झाबुआ सुरक्षित रहेगा को-, कोरोना से या नहीं, ये उसकी रिपोर्ट पर निर्भर करता है। खुदा ना खास्ता अगर वो रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई तो मैंने बताया कि 400 लोगों के संपर्क में वो रहा है। अब 400 लोगों में से 300 लोग शहर और उसके आसपास के हैं, तो फिर झाबुआ का क्या होगा? और वो 300 लोग किस किस के संपर्क में आए होंगे ये भी समझ लीजिए। वो मेरे संपर्क में भी हो सकते हैं, आपके संपर्क में भी आ सकते हैं। तो ये झाबुआ के लिए अब सबसे इम्पोर्टेंट हो गया है। हम ये दुआ करते हैं, आप भी दुआ करिए, भगवान से प्रार्थना कीजिए, प्रेयर कीजिए कि जो वो शख्स है जिसको कंपाउंडर कहा जा रहा है, उसकी रिपोर्ट नेगेटिव आ जाए, ताकि जो संपर्क के लोग हैं वो भी कम से कम उससे नेगेटिव रहेंगे। तो बस अब यही है कि प्रार्थना कीजिए।
गनीमत ये है कि अभी तक झाबुआ ज़िले में पैनिक नहीं है, लेकिन शहर में एक दो तो दो पेशेंट आए हैं। एक नाहरपुरा की महिला है जो नीमच से लौटी थी, राजस्थान से लौटी थी, वो ज़्यादा संपर्क में नहीं आई है, तीस पैंतीस लोगों के संपर्क में आई थी, सभी की जांच हो गई और वो नेगेटिव पाए गए हैं। लेकिन ये जो कोरोना वॉरियर हैं जो संक्रमित हो गए थे वैक्सीन लाने के प्रयास में, वो झाबुआ शहर के हैं और एक घनी बस्ती के इलाके में रहते हैं और कई लोगों के संपर्क में आने की खबर है और उन लोगों के जिनके वो संपर्क में आए हैं उनके और ज़्यादा लोगों के संपर्क में आने की सूची है, जो चीज़ें सामने आ रही हैं। बस अब वही डर है। तो झाबुआ को कौन बचा सकता है? ईश्वर बचा सकता है। अगर वो रिपोर्ट नेगेटिव आ गई तो झाबुआ सुरक्षित है, लेकिन अगर वो खुदा न खास्ता पॉजिटिव आ गई तो फिर झाबुआ को लेने के देने पड़ जाएंगे। मैंने कल कर्फ्यू की बात इसलिए प्रशासन से मांग की थी कि वो जो कंपाउंडर है, वो शख्स जिनके भी संपर्क में आया है, वो इस समय मूवमेंट कर रहे हैं, घूम रहे हैं बाजार में। व्यापार प्रभावित करना या व्यापार बंद करना मेरा उद्देश्य नहीं था, लेकिन आप सोचिए कि अगर वो जो 300-400 लोग जो उसके संपर्क में आए हैं वो लगातार तीन चार पाँच दिन मूवमेंट करते रहेंगे और वो उसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई, तब आप देखिए क्या होगा। इसीलिए मैंने कहा था कि जब तक आपकी रिपोर्ट नहीं आती है तब तक आप कर्फ्यू लगाइए ताकि लोगों की मूवमेंट रुके और जो कोरोना की चेन बढ़ रही होगी अगर बगैर आपकी जानकारी के वो चेन रुक जाए, डैमेज हो जाए। प्रशासन ने नहीं माना है, प्रशासन को इंतज़ार है उस कंपाउंडर की रिपोर्ट का। अगर रिपोर्ट पॉजिटिव आ गई तो शहर में कर्फ्यू लगेगा, रिपोर्ट पॉजिटिव नहीं आई तो नहीं लगेगा। एक सौ चौवालीस जारी रहेगी, कंटेनमेंट एरिया जारी रहेगा। तो ये उनका अपना तर्क है, मेरा अपना तर्क था। ज़रूरी नहीं है कि हम एक दूसरे से सहमत हों। प्रयास उनका भी वही है कि झाबुआ सुरक्षित रहे और प्रयास हमारा भी है कि सुरक्षित रहे। jhabua Live की ओर से मैं आपको अपील करता हूँ, खासकर व्यापारियों से, 2020 कमाने का नहीं सर्वाइव करने का साल है। अधीरता मत बताइए, थोड़ा सा भी लालच मत बताइए, क्योंकि आपका भी परिवार है। आप एक जगह काउंटर पर बैठे हैं, लेकिन आपके काउंटर पर कितने लोग आ रहे हैं, कहाँ से आ रहे हैं, आपको नहीं पता। अगर उनमें से कोई भी आपको कोरोना दे गया तो फिर वो व्यापार का मतलब नहीं होगा। इसलिए थोड़ा सा धीरज रखिएगा। फिर भी व्यापार करना हो तो एक डिस्टेंस मेंटेन करें, रस्सी लगा लीजिए, बाल्टियों का इस्तेमाल करें, कुछ ऐसा साधन बना लें कि वहाँ से आप पैसा ले लें पाँच फीट की दूरी पे और पाँच फीट की दूरी पे सामान दे दें। काउंटर पे किसी को हाथ न रखने दें, ये मेरे आपसे अपील है। सुरक्षित रहें, मास्क का इस्तेमाल करें, सैनिटाइज करें, ताकि आप और हमारा झाबुआ सुरक्षित रह सके।